क्राइम पिट्रोल सतर के आज के इस एपिसोड में मैं अनूप सोनी आप सब का स्वागत करता हूँ क्राइम पिट्रोल के माध्यम से हमने कई हाई प्रोफाइल और दिल दहला देने वाले अपराधों की कहानिया आप सब तक पहुंचाएं और इसी सिल्सिले को बढ़ाते हुए हम आपके लिए लेकर आये हैं 30 दिन में 30 कहानियों की शंकला और इसमें हमारे साथ देंगे हमारे गेस्ट और देश के जाने माने क्राइम रिपोर्टर्स और एक्सपर्ट और हमारे आज के एक्सपर्ट हैं नमस्कार मैं हूँ साहिल जोशी अगले एक महने मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ क्राइम पेट्रोल सतर्क में कुछ ऐसे अंसुने और अंदेखे केसे जो मुझे लगता है कि आप दर्शकों तक पहुंचना बेहद जरूरी है टेक्नलोजी का मूल मंत्र याने प्राइमरी अबजेक्टिव हमारी जिन्दगी को आसान करना था जिन्दगी की छोटी छोटी परिशानियों को हल करना था लेकिन देखते ही देखते वो हमारी life का हिस्सा बन चुकी है इतना ही नहीं तो हमारे life को control भी करने रगी है जैसे बानो technology ने हमारे जिन्दगी जीने का DNA ही बदल दिया है लेकिन आज जिस crime की कहानी में आपको बताने जा रहा हूं उसने हिंदुस्तान की crime की हिस्टी में एक ऐसे अफरात को जन्द दिया है जिसने crime करने के तरीके को ही बदल दिया क्या यूं कहे हिंदुस्तान की crime के DNA को ही बदल दिया है सब्सक्राइब कर दो कर दो कि अपके किस बादेश करें जांटे काई पाई नहीं हो रहा है तो बोल दो नहीं हो पाईगा मेरे दिजाइइज केना बांद बद बढ़ाओ एक महिना रहे गा एक महिना रहे बाद रहे अब हाई तक म I'm so sorry I'll take it You know what? Do not take it पापानी जो मिस्टेक हिया ना तो में परमोशन देखे I do not want to take that list तो जो कर रहे थे वही करो मानिजर के सपने देखने तो छोड़ी दोते शोई प्लीज मेरा फोन पेक अप करो अर्जिंट है हलो शोई अब मेरी एद कैसे आगे तुमाइब I know पापा ने तुमारे साथ ठीक नहीं किया बट मैं तुमें कमपनी में वापस बुलाना चाहती हूँ कमपनी को तुमारी ज़रूरत है तुम मतलब सिफ अपनी कमपनी के लिए बला रही हूँ अगर मैं ये कहूँ कि मज़े भी तुमारी ज़रूरत है तू छीक है तुम उससे शादी करोगी आईए एक बाद फिर हम आपका स्वागत करते हैं फोटो पहचानों कॉंटेस में इस बाद आपको पहचाननी है ये तस्वीर इस तस्वीर में हमने मर्च किये हैं तीन चेहरे जिसमें से एक चेहरा है एक बहुत ही मशूर अधाकारा का बस उस अधाकारा को पहचानी है और हमें उसका नाम सेंड करिए जीतने वाले दस लखी विनट को मिलेगा उन्हें पांच लाख रुपे का इना और एक ब्रैंड न्यू कार चलने शारी जल जल्दी मेसेज कर अपना एक मेसेज भी अगर लखी ड्रो में आ गया न तो अपने को पांच लाख और एक कार मिलेगी बाई पांच लाख रुपे तू रख ले ना? मैं तो कार ले लूँगा उन्ही गल्फरेंड को बटा के हंटेट पर लेकर जाओंगा मैं उसका बाप मोटा सामी है भे और तेरा बाप जहर खुरानी का था? भे तो तेरा बाप कौन सा सचर्चन करता था भे? जहर खुरानी तो अपने रगों में बसा हुआ है ठक्तिया रेप और अपरण ये हमारे देश में बहुती कॉमन अपराद है लेकिन ये जहर खुरानी क्या था दरसल इस नाम के पीछे एक अजीब और गरीब कहानी है और इस कहानी ने एक ऐसी कहानी को जनम दिया जिसके बाद हिंदुस्तान की क्राइम हिस्ट्री में एक कुख्यात अपराद का जनम हुआ आपको पता है मैंने आज इटली के क्लाइट से 40 करोर्स को ओडर लिया है I'm really proud of you, Pata Thank you, Dad I gotta go, I'll quickly go and change, okay? लेकिन, Rumi बिटा, वो प्रशान की मदर का कॉल आया था तेरे पापा के हाट अटेक की वज़े से हमने तेरी शादी पहले ही पोस्पोन कर दे थी लेकिन अब ओरो ये शादी जल्द से जल्द कराना चाह रहे कैसी बाते अपको पता है कि मैं next year कितना busy हूं मेरा पूरा ध्यान बिज़स पे जाने वाला है मैं यशादी करूं की मैं बिजनस संभालोंगी आप फे काम करो ना, आप उनको इनको जादी के लिए मना कर ते कैसी बात कर रहे है तु पेरी शागाई हो चुकी है और तू तो आप आप बोल दो कि मैं आप यह शादी नहीं करना चाहती है क्या बोल रही बटादी दादी प्रीज दोन फोस मी आपको भी पता है आपके तब यह ठीक नहीं रहती है कि मुझे बिजनेस संभालना है और वो विशाल जिसको अपने नया नया मैनेजर रखा है इसको कुछ काम नहीं आता है आपको अपने शोईब को वापस ला रही हूं का अपनी नहीं किया है आप दोनों जानते कि आपने शोईब को क्यू निकाला था किस मेरा और शोईब का अफैर था अच्छा तो तो अब ये कहेगी तो स्टों शयब से शादी करना चाहती है ना हाव कैसी बाते कर रहे हो वेने कहा कि मैं शोईब से शादी करूँगी पर इसकора यह भी तो नहीं ना कि मैं शोईब के गलत इंजाम लगने दू तो यह है वो 10 लखी विजयता जिन्होंने जीते हैं पुरे 5 लाख रुपे और एक ब्रेंड न्यू कार अरे यह फ्रोड है यार यह सब कॉंटेस्ट साले एक मैसेज का 15 रुपे लगता है हम दिन में 10-12 मैसेज करते हैं हर मैसेज यह लोग पैसा कमाते हैं सो पूरे कंडेर में अगर यह करोडोग में मैसेज करते होंगे ना तो एक निन में 15 करोड खमाते हैं लोग पर तो हम लोग क्या कर लेंगे इंका बता हम लुए कुछ मिल कर सकते हैं लिकिन अपना तो कुछ कर सकते हैं मतलब है Senhor, What I was saying to me here, go see the roomy office we have to get to him over? वसाना मिलना है न? एकाम करते ना बार कही मिलते हैं? अच्छा ठीके बताओ, कहा मिलना है? रूमी तुम दो मिनिट रुको, कही जाना मत वह से ठीक है? वहीं पर रुको, मैं तुम्हें कॉल बेक कर रहा हूं यहां पर? यहां पर चुरोपना है? अरे, रूमी तुम रुको तो सही, मैं तुम्हें कॉल बेक कर रहा हूं कमाल जी, एकाम कीजी यही लेक्ट में रोक लीज़े जी मेंड़ है सर, सर, रूमी मैडम का एक बायर के साथ तीम बजे मीटिन था लेकिन वह अभी तक ऑफिस ही नहीं पहुची है रेकिन वह तो सुभई चली गई है रूको बात करता हूं सर, सर, मैंने उनको फोन किया बढ़र उनका फोन सुच हो बता रहा है इवन सर, ड्राइवर को भी कॉल किया उसका भी फोन सुच हो बता रहा है क्या? जोनों का फोन मन दर है आपकी बेटी सुभे घर से कितने बज़े निखली थी? सुभे दस बज़े और तीन बज़े मुझे मालूम पड़ा कि आज ओफिस ही मही पहुंची गो पिशले शे घंटे से मैं अपनी बेटी और ड्राइवर को ढूंदने की कोशिच कर रहा हूं आप अपने बेटी और ड्राइवर का नमबर हमें दे दीजी हम पता करते हैं और हाँ आपकी बेटी की गाड़ी का नमबर भी पिकरान तुम समझने की कोशिश करो नब थक गई हो रोज रोज के ड्रामे से हम उझसे और इंतिजार नहीं होता हुँ तात्मी ने मेरी जिन्दगी बर्बाद कर दिया यह देखो कल भी मारा उसमे मुझे यह देखो तुम प्लीज जल्दी इंडिया वापस आजाओ मैं भी तुमसे मिलने के लिए बेचान हो ने किता लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ जब तक तुम्हारा डिवाउस नहीं हो जाता हम दोना चाहके भी एक दूसरे के नहीं हो सकते लेकिन मैं तुम्हें अपना मान चुकी हूँ तो शाही बाद डिवाउस की तो वो भी फाइनल हो जाएगा लेकिन तुम प्लीज जल दिवाउस आपके ड्राइवर और रूमी के फोन में एक साथ बंदुए थैं लेकिन ये इलाका आपके घर ये ओफिस के रूट पे नहीं आता तो कहीं ऐसा तो नहीं कि रूमी एक किसी दोस्ते रिश्रदार से मिलने कहीं हो नहीं उसकी ऑफिस में एक इंपोर्टेंट मीटिंग थी वो कहीं और जाई नहीं सकती है रूमी को आखरी कॉल किसी शोईब नाम के लड़के ने की थी आप जानते हैं किसी शोईब को सब शोईब मेरी बेटी को बैका रहा था और उसके बैकावे में आकर मेरी बेटी उसे दुबारा जॉब पे रखना चाहती है ममा कैसी बाते कर रहे हो मैंने कहा कि मैं शोईब से शादी करूँगी पर इसका मतलब ये भी तो नहीं ना कि मैं शोईब पे गलत इल्जाम लगने दूँगी तो शोईब के इन टेंशन को समझ नहीं गए उसकी जगे ना तो हमारी कंपनी में होनी चाहिए और नहीं तुमारी जित्तिकी मुझे पुरे यकिन है सर कि शोईब नहीं मेरी बेटी को गयप किया है हालो निकीता राठोल जी बोलिये मैं कसम से बोल रहा हूं युएस से आपके नाम का एक पारसल लाया है जो कि किसी विकरांत देव ने भीजा है हां विकरांत मेरा फ्रेंडी है आपको मालूम है कि उसमें उसने 15 लाग की जोल्री बेजी है आपको 15 लाग की जूल्री हां इतना सोना पार्सल करना गलत है ये को उफेंस है अ लेकिन सर वो दो गंटे के अंदर अगर आप जैपूर एरपोर्ट में पोचे तो इस बंगनिक सर यहां सी गुजरने वाले एक आदमी ने इस लाश के बरहन बताया तो इसकी पॉकेट से ही ये पसर मुझे लगता है कि कमाल को यहां पे मार के रूमी को यहीं से गायब किया जया है अलो अपनी बेटी रूमी की याद तो बहुत आ रही होगी ना कौन बोल रहा है तेरा अगर अपनी बेटी को सही सलामत देखना चाहता है तो साथ करो रुपे का इंसर्दाम कर अगर पुलिस को तुने कुछ भी बताया ना तो अपनी बेटी को कभी देखने पाएगा तुम लोग तुम जो बोलो के करूँगा मैं मज एक बर मेरी बात करा दो मेरी बेटी से अपना दिमाग लगाना बनकर और पैसो का इंतजाम कर और पैसे कहा लाने वो में बता हूँगा समझा अलो कि अज़िए आवाज से वो छोटी उमर का लड़का लगरा अपना दिमाग लगा ना बनकर छोटी उमर का लड़का हां सर बोल रहा था कि वो लोग रूमी को एंपी ले गा है जरूर ये शोईक का काम है कस नमपशन किया था यह एदि किस통 आम बंब से दो बार कॉल यगा पशल आई पर सुगे नुस्त कि अरंच माइद इस उस वे नौग फूल कहारा विय। अब जब दपारा कि टॉबारा कितने बज़तल आप हमी चार बज़े पैस्टेव कर लिया हा लेकन मेरी एक क pró уд已经 wired जल्दी पठना लेकर आजा पहले बोल रहते हैं फिर बोलने लगे पठना ले गए ठीक हम पता करते हैं कि दोनों कॉल आपको कहां से किये गए ठीक असा लेकिन आप लोग जल्दी कीजिए पिछल चौबिस गंटे से रूमी उनी लोगों के पास है आप ते करमत कीजी हम मामी के नाम आप हमें डेर लाख रुबे में टलका रहे हो अपक करोड़ों की आसा मी दे दी तुम दोनों को उस रड़की के बाप से करोड़ों पर ले सकते हो तुम दोनों यार हमने अगर फिरोती मांग लीना तो बॉत बूरे फज़ेंगे हम लोग उसके साथ जो चाहे हमोग कर लेना लेखने जिन्दा मद जोना वरस circumstance मध्रियो अ मसरी नहीं देख रहा हूं कि जृपरी देखर रहा हूं कुछ करिशान लग लग रही हूओ कुछ पात है यह नहीं कोई बात निया प्यार से पूच रहु है कि आपसम थे भॉख आ इड किल लर ने वाला है हमार में डर रही थी निकिता ये सिर्फ पैसे खाने का चक्कर है उस कस्टम वाले को धाय लाग डोपय की ब्रैइब देनी है बस धाय लाग अरे 15 लाग का सुना चुड़वाने के लिए ये कम है ना उसने मुझे अपना अकाउंट नमबर भीचा है मैं तुम्हें फॉरवर्ड करता हूं फिर कल तर तुम्हार पास 15 लाग के गयों का पारसल भी पॉच जाएगा चेक अजया थे तुम्हें पादर को फिरोथी के वो दोनों पर फतना से किये गए तो और दोनों ही नंबर फेक आइडी से लिए गए पिनापर पेस फोन को बोल रहे था है कि रूमी को पहले उल्लों ने दिल्ली से एंपी और फिर एंपी से पटना लेके गा है उसाथ करोड गुमा रहे हैं हमें पक्का कोई बहुत बड़ा गेम चल रहा है तो देश की राजनाने दिल्ली में दिन दहाडे एक लड़की की किड्नैपिंग होती है लेकिन रूमी अगरवाल की किड्नैपिंग किसी के प्रोफेशनल रैवलरी का अंजाम है या रूमी किसी के नफरत के शिकार हुई है रूमी को गायब हुए 36 घंटे से भी जादा का वक्त बीच चुका है रूमी का बॉइफ्रेंट शोएद शक के दायरे में जरूर है लेकिन पुलीस किसी और एंगल पे काम क्यों नहीं कर रही है हलो जी सर शोएब बात कर रहा हूँ तुने अपनी औका तिखाई दी ना बोल क्या चाहिए तुझे लेकिन मेरी बेटी को कुछ हुआ ना तो मैं तुझे रूमी को कुछ नहीं होगा तुझे मैं पुलिस सभी तुझे बचा दूँगा और साथ के जगे दस करोड दूँग यकीनिस में कोई चाल है उसकी और वो जो दो बच्चे ने फोन किये थे ना इसी ने करवाई थे सर अम कुछ करते हैं आप शांती रखिए जो करना जल्दी कीजिए सर मेरी बेटी पता नहीं के साल में हो लेकिन क्या इतनी सी दलील काफी है सुशांत को शक के दाइरे से बा किया रहा था क्या फिर भी सुशांत को निकिता की परेशानी नजर नहीं आई क्या किसी टूटते रिष्टे में आपस में दो टुक बात करने की गुंजाईश भी खत्म हो जाती है अर्या आप टेंशन मत दो उस बार उसे बाप को बोलेता हूं उसके बेटी राची में है और वो साथ करो रुपे राची में लेकर आज़े है करते हैं कि ङर्मन को सांटर्टि जर्मनी से ने इनियाम्साइँ वरेट किया गोडार है और यह कॉलर के मॉलर रूट जैन्मन से टिजन को कॉल करते हैं हमेंन कॉलर्स को ठेस काना मिलिस्य से प्रशर है जैने रिच्ट fällt We have to do it fast, understand? Sir! Sir! Alwar काई केस है सार, तो तो सब डाइलाग रुबेगा है? डाइलाग? दो गंटे के अंदर अगर आप जैपुर एरपोर्ट में ही पोचे, तो इस पंग्लिक चार्ज में आपके खलाफ परेस्ट वारेंट इशू को जाए. अलवर्ट पुलिस ने इनिशनल इंडिस्केशन किया है, यह उसकी रिपोर्ट है. निकिता का फोन देखाम ले, इसमें विकरांत के नाम से एक नंबर शीट किया गया, लेकिन वो नंबर किसी फेक IDC लिए गया था, और उस नंबर से निकिता के नंबर पर दिपक चौधरी के बैंक अकाउंट के डिटेल भेजीगी, फिर आपके और निकिता के जोएंट अकाउंट से दिपक को धाई लाखर पर ट्रांसर किये गए. मैं वही तो आपको बताने ही पोर्शिश कर रहा हूं, कि निकिता उनके चंबल में फच चुकी थी, लेकिन निकिता उन लोगों के टच में कैसे है, सर वो मुझे नहीं पता, वैसे भी हम लोगों आ डागोर सोने वाला था, लेकिन सर मैंने अक्सर निकिता को किसी लड़के उस लड़के ने यूएस पे 15 लाग की जलरी निकिता को भेजी, जो कस्टा में फच चुकी थी, और उस लड़के की कहने पे, निकिता ने हमारे ज्वाइंट अगाउं से धाई लाग की घुच दी उस कस्ता हूं गाले, तर मैंने कभी उस पर भुरोसा नी किया, और अगर भुरोसा नहीं करता था, तो उसके साथ रहा की उरात, मार पिट करता था था न उसके सथ, इसमें देड़ लाग रुपे दे कहां गे, मैंने रख लिया, अरे तो उसमें आदा पैसा मेरा भी है, तो बारा लाग माइनस में है, पच्छतर गटा दे, सवा गयरा लाग बजग साथ से बात करता हूँ मैं, कि कुछ नहीं कर रहा है आप लोग, सर, दीपक चोधरी का बैंक अकाउंट पांच साल पहले उपन हुआ था, और मैं इस ब्रांच में तीन साल पहले से, मेरे रहते तो कभी दीपक नहीं हाँ विजिट नहीं किया, उसकी सारे ट्राजक्शन ने बस सर, यही डिटेल से इसमें, अब अगर इसका अकांट फ्रीज किया तो यह अलर्ट हो जाएगा, ट्रांजक्शन करता रहेगा तो इस तक मांजने का सोर्स मिल सकता है, शासरी जी, अब प्लीज मेरे लिए काम करी, किसी भी बहाने से इस दीपक को एक बार बांच में परवाँ दीपक चौधरी नम का कोई भी कस्टम अफिसर नहीं है, यह दीपक चौधरी बहुत पहुंची हो चीज है, और विकांग, यह भी इस से कनेक्टेड हो सकता है, हमें पता करना है कि निकिता इनके टच में कैसे है, कैसे इन लोगों ने निकिता को ट्रैप किया, न देखा क्या हो गया, तो मैं क्या करूं मम्मी, अखर इस जॉब के लिए उम्जी स्कूटी के जरूद नहीं होती ना, तो मैं अभी नहीं कर दी, हम लोग पहले से ही पैसो के ले बहुत महोताज है, और तुने इतना बड़ा रुक्सान कर दिया, और इतनी पड़ी लिखी है कम से कभी इतनी तुकल होनी जाए किस पर विश्वास करें और किस पर नहीं, अब कहां जा रही है, बात कर, तो क्या करों मम्मी, अब मर जाओ क्या, अब मर जाओ क्या, पागल हो गई है क्या, मरने की बाते कर रही है, इस देखा के अकॉंट में जारतर पैसा, साथ E-Wallet अ अलग-लग स्टेट के हैं, इन में से किसी भी E-Wallet अकाउंट के साथ लिंक तो मॉबाइल अब एक्टिव नहीं, और एक बार, इन में से किसी के भी अकाउंट से, जब पैसा दीपक के अकाउंट में ट्रांसफर होता है, तो तुरंत, कैश्वी विड्रॉड हो जाता है, इ गिए दीपक और इसके ग्ग तक पहुचने के एकी जरीए, यह साथ E-Wallet अकाउंट होल्डर्स, सब की कुन्डि लिख होंगा लाएं. Sir! मेरी रूमी को साथ लेकी आना देखे, हमें निकलना होगा फ्लाइट कडायम हो गया चलिए हमने इन साथों यी वालेट एकाउंट को स्टड़ी किया तो पता चला कि इन एकाउंट में देश के लगबख हर्क होने से और कई लोगों के एकाउंट से पैसा आता है और इन सभी लोगों के साथ अलग लग तरह के फ्रॉड हुए और एक बात साथ ये शिमला वाले सुमेट सिंग के इवालेट एकाउंट में मेरट की अवनी गर्ग नाम की एक लड़की के इवालेट एकाउंट से पहले 5000 रुपे ट्रांसफर हुए और उसके कुछी सेकंड्स के बाद 50,000 रुपे यूपी आई के तरह ट्रांसफर हुए और एक मिनट के अंदर ये अंदर सुमेट सिंग के एकाउंट से दीपक के एकाउंट में 55,000 रुपे ट्रांसफर हुए सर और खास बात यह सर पता चला है कि कुछी टाइम पहले अवनी की एक हिट अंदर केस में मौत होता हुए जड़की के साथ हुए फ्रॉड का हिट अंदर केस से क्या कनेक्शन है इस इट अ मुर्डर मेरे पोलिस को भी ऐसा ही कुछ डाउट है सर पर कुछ कह नहीं सकते कि अवनी के साथ हुए इस फ्रॉड में और हिट अंदर केस में आपस में क्या कनेक्शन है जड़की की फैमिली में कौन कौन है साब मेरी बेटी अवनी जलिवरी देने वाली एक जॉब करना चाहती थी जिसके लिए उसे एक पुराने स्कूटी चाहिए थी और पुराने स्कूटी कहां से खरेजना चाहती थी इंटरनेट पहना आरेलेक्स करके जहां पर पुराने सामान बेजा जाता है मम्मी देखो कैसी स्कूटी है यह ना आरेलेक्स का पोटेल है यहां पर ओर डिरेक्ट आट डालते हैं सेल करने के लिए और से 37,000 साइज लिखा है मैं इसको फोन करके और कुछ कम करवा लेती हूँ अभी कॉल करती हूँ फिर अपनी ने उस आदमी से फोन पर स्कूटी के दाम कम करा है और उस आदमी के कहने पर आपनी ने उसके खाते में पहले पांच हजार डलवा दिया लेकिन आपने तो पांच हजार कि यह का पच्छा से जार डलवा दिया पच्छा से जार? आप ठेंसर मतलो मैं आपका 45,000 आपको वापस कर दूँगा मैं आप पे अकाउंड में यूपी आई से पेमेंट करूँ यूपी आई? मैं आपको पेमेंट करने की एक रिक्वेस्ट बेचता हूँ आप की वार कोड स्केन करके अपना पिन डाल दिजी तुरन पैसा आपके अकाउंड में आ जाएगा ठीक है और आप लाइन पर रहिएगा ताकि कोई कन्फूजन ना हो आपको रिक्वेस्ट मेंसिज आया? एक सेकर हाँ सर आपका मेसेज रिक्वेस्ट आया है उसको स्केन कर ली थी जी हाँ सर मैंने स्कान करके पिन डाल दिया है साबो साद में ने अपनी को ऐसा पागल बना है कि उसके बाद अपनी के खाते से पचास हज़र और कट गए और फिर उसने अपनी का फोन उठाना ही बन कर दिया ऐसा नहीं है कि इन फ्रॉट्स का शिकार सिर्फ अशिक्षित वर्क होता है बलकि शिक्षत वर्ग भी और कई नामी हस्तियां भी इन फ्रॉड्स का शिकार हो चुकी है साइबर क्राइम अब क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड की डेटेल्स पता करने तक ही सीमित नहीं रहा है आपका OTP नंबर पता करने के लिए सिम स्वैपिंग के गुण भी ऐसे अपराधियों ने इजात कर लिए है ये क्रिमिनल्स आपको इमेल और मेसेजिस के जरीए लुभावने एंक्रिप्टेड लिंक्स भेज कर भी आपको चुना लगा सकते हैं ऐसे लिंक्स पर किया गया आपका एक क्लिक आपका खाता साफ कर सकता है और अनसेक्यूर्ड मोबाइल अप्स भी ऐसे क्रिमिनल्स का हत्यार है जो फोन मिरिरिंग का काम करती है और फिर आपकी phone banking apps को control करके ये criminals आपको ऐसे कंगाल कर देते हैं कि आपको पता भी नहीं चलता ऐसे frauds से बचने के लिए सतर्क रहना हम सब के लिए बहुत जिरूरी है हलो, LNC Bank जी मैं दीपक चौधरी बोल रहा हूँ मेरा आपकी bank में account है, जिसके बारे में मुझे आपके manager से बात करना है Sir, दीपक चौधरी का phone है, वह आपसे बात करना चाहता है तुरांद उसका call transfer करो जी मुझे जहना था मुझे आपकी bank से mail आया है जिसमें लिखा है अगले 24 गंटे मेरे transaction suspend हो जाए है और मुझे आज एक urgent transaction करना है दीपक जी आपका register mobile number काफी दिनों से बंद था तो security purpose है हमने आपके account को freeze कर दिया और सिर्फ आपका नहीं ऐसे हमने बहुत सारे account freeze किये जी वह मेरा phone खो गया था Don't worry, दीपक जी आप एक काम कीजिए आप किसी दूसरे number को अपने account से लिंक कर लीजिए आप जब भी आपके बास वक्त हो आप दो मिनट के लिए बेंक आजाए आपका काम हो जाएगा और आपका account एक्टिवेट हो जाएगा ठीक है, thank you के देगे थाथ, आरेलेस के पोड़ल से स्कूटी का वाइडा भड़ चुका है जिस्टे अवनी के साथ रॉड़ आती है ये लोग आएदेन ऐसे पोड़ल पर इस तरह के फेक आइड डालते रहती है इस पोड़ल की टीम से कंटक्त करो हमें उस IP अडर्स को ट्रेस करना है जहां से स्कूटी का वेक अड़ लगया था सब हेलो अज़ार उसे लर्वाता रभाता ता तो बैंक अकांट भले ही मेरा है लेकिन मैं असे अपरेट नहीं करता था मैंने अपना बैंक अकांट रेंट पे दिया था पांच साल पहले मैं दिल्ली में जॉप करता था तब मेरी दोस्ती नवीन नाम के एक लड़के से उई थी उसीने मेरा अकांट रेंट पे लिया था तो तेरे अकांट के साथ जो मॉबाइल नमर लिंक है वह नवीन इस्तेमाल करता था नवीन नहीं तो उसके लोग यूज़ करते होंगे सर मेरे जैसे बहुत लोगों के अकांट हायर किये उन्होंने और ये नवीन की फोटो है कोई तरे पास पांच साल से में मिला नहीं उससे सकाच बनवा सकता उसका पांच साल पहले इसी ने मेरा अकाउंट रेंड पहली आदा इस नवेन मंदल का सकाच सब जगा सर्कुलेट करों और जिस जिस नमबर से दिपक को कॉल करता दो सब को ट्रेस करों पांच साल पहले हुए रुमी किट्नैपिंग और मुर्डर केस में इस नवीन मंदल और उसका दोस्त यूसुप अंसारी के इंवॉल्मेंट के बारे में हमें रुमी के ड्राइवर कमाल के जरिये पता चला था पहले हमें लगा था कि कमाल भी विक्टिम था इसकी पोस्तमाटम रिकोर्ट के बाद हमें पता चला कि वो लाश किसी 30 साल के आदमी थी जब कि कमाल की एज 40 साल के उपर थी पिर जब हमने कमाल को डीकोट किया तो पता चला कि कमाल का भांजा यूसूफ अंसारी और उसका दोस नवीन मंडल इस पूरे किड़नापिंटे दोरान कमाल के साथ तच्छे थे हमने बहुत कोशिश की लेकिन आज तक इस नवीन मंडल यूसूफ अंसारी और समाल को पकड़ नहीं पाएं मैं तो उन लोगों को पैसे देने के लिए तैयार की था इंफेक्ट दिल्ली पुलिस के साथ 7 करोड लेके रांची भी किया था सर शाम से रात हो गए लेकिन वहाँ कोई नहीं आया उसके बाद दो लड़के आए और वैग लेके भाग गए पुलिस में कोशिश की लेकिन उने पकड़ नहीं पाया पैसे भी गए और उसके बाद मंडल, अंसारी और कमाल यह सिरफ दोखादरी नहीं बलके मडर और रेप केस में इंवल्ड हमें इन सब तक जल से जल पहुंचना है जे सर और सर यह मंडल दीपक को जे नमबर से कॉल करता था वो सभी नमबर्स पीक आईडी से लिए गए नमबर से और इन नमबर्स की लोकेशन ज्यादा तर जाम ताड़ा है जाम ताड़ा हलो, हलो, हलो सर, मैं ABS बैंक से बोल रहा हूँ सर, क्रेजी का के पीशे से से लिए नमर रुक्रिया पाइं, तो, थ्री साइबर क्राम का एक एसा गड़ जहां से होने वाले फ्रॉड्स भारत में ही नहीं बलकि यहां से दूसरे देशों के कई लोगों को भी नुक्सान पहुचा चुके हैं जाएं सर, जाएं अंसारी, मंडल और कमाल इन तीनों के फोटो बहिज़ेते आपको पता किया? हाँ सर, पता किये, कोशिश जारी है लेकिन यहां पर तो सर, हर कोई मंडल और अंसारी है बैठिये ना? एट्स ओके कहने का मतलब की, खाली शक के बिना पर कितने मंडल और अंसारी को अंदर करते और वैसे भी हमारे पास ओनलाइन फ्रॉड को कोई प्रूफ तो था नहीं लेकिन हम यहां से फ्रॉड केस के लिए नहीं, मंडर केस के लिए भी आये हैं तर आपका बात हम समझ रहे हैं लेकिन क्या है कि यहां पर खबरी नेटवर्फ भी काम नहीं आता है जब तक वो तेनों मिलने जाते हैं हम यहां से जाने वाले नहीं हैं सबसे पूरे पूरे इलाके को सील करवाई है जीन मुझरिमें की तलाश में हम यहाँ पर आये हैं अब भागने की फिराफ में होंगे इलाका सील करवाई है उसके बाद हम ग्राउन प्रोप रहेंगे तर्मा महल देख रहे हैं लोगों के? यहां पर 500-200 कोड का फ्रॉड होता है उसी फ्रॉड की बदॉलत लोगों ने महलों जैसे घर बना रखे हैं यहां पर और यह मॉबाइल टावर्स इनसे इनको स्टाउंग नेटवर्क मिलता है जिससे अनलाइन फॉड करने में असानी होती है इसलिए यहां सपास रहते हैं एक मिनट सर, सर, हेलमेट लगा लीजे, सर यहां से पूरी साबधानी सजान में ही बलाई है, कोई वरोसा नहीं है सर, कभी कभी पत्थरवाजी को जाती है यहां पर फोडो को जहां से देखो, इंबनों को यहां पर देखने है, अरे ध्यान सब के सब इन्वावन हैं सर, हर घर में एक ATM मास्टर है ATM मास्टर, हाँ सर, वो ऑनलाइन फ्रॉड करने वालों को यहां पर ATM मास्टर बोलते हैं, लंबा इतियास रहा है यहां का, यह ATM मास्टर के पहले यह इलाका जहर खुरानी के आम से प्रसिद्ध था, बट खुराना, जहर खुरानी सर, वो जब ट्रेन आती थी ती गाउं में तो लोकल लोग चड़ जाते थे, और पैसेंजरस को नाशे या जहर की चीज़े खिला के उंको लूट लेते थे, तब यह लोग उठाए गिरी थे सर, आज सब के सब एटे मास्टर बन के हैं, पता चलाए कि अंदर गाउं में कहीं यह लोग स्कूल भी चलाते हैं, लेकिन इस सालों में हम बहुत पता किये सर, इग्जैक्टली वो स्कूल कहां पर है, पता नहीं चल पा है, तमारी इंफ्लमेशन के मतादी, जंगल में मॉवाइल टावस के पास, यह लड़कों का जुण का जुण आता है, और वहां आके कॉल्स करते हैं, करेक्ट? जी सर, तो पोस जाते हैं, उठाते हैं सालों को, कोई फादा नहीं होगा सर, इधर हम जंगल में घुसेंगे, इधर गाउं में अंदर तक ख़बर फैल जाएगे, तब भाग जाएगे, तो हमें को यह ऐसा रासा ढूड़ना होगा, इससे हमारे जंगल में होने कि किसी को भनक टकना लगे, क्योंना हम रात को यह वहाँ पर चुचाएं, फिर लड़के सुबा सुबा वहाँ पर आते हों, जैसे ही अपनी कारवाई शुरू करेंगे, तब उच लेंगे साला को रंग आप, और हो सकता हमें मंडल अंसारी और कमाल की ख़बर भी में जाएं सर, यह लोग तो उन तीनों के बारे में कुछ नहीं पता रहे हैं, यह लोग बाले कुछ नहीं कह रहे हैं, लेकिन अंसारी मंडल अर कमाल, पक्का भाग नहीं कोशिश करेंगे, नाकमंदी में धील मत करना, सर, जरोट के लेकिन अरोट, जरोट, जरोट, जरोक नुटर काणी वह, वोर्याण नूबर में, तो की और में अंसारी नाकमंदी की कुछ नहीं करना, सर, एक गाड़े की इंफोरमेशन आईए, वरोग नाकमंदी से भागने की गोशिश करेंगे, वो साब, इतना मत्चमकाई है, दो दिन में जमानत पर बहार आजाएंगे हम. आपके पास कोई सबूत नहीं है, कि हमने फ्रॉड किया है. किन्नापिंग और मर्डर भी किया, इसके पक्के सबूत है हमारे पास. कभी पक्ड़े नहीं होगे, अब खुद बोलोगे, यह उल्टा लड़का है. सुमेट! साब बताता है, बताते है, बताते है. साबो, दिल्ली में फोटो पैचानों कॉंटेस में लगाता है, पैसा आरने के बाद, हम लोगों ने सोचा कि कोई बड़ा हाथ मारना चाहिए. यह लड़की तेरी जंदगी में आने से रही. लेकिन इस लड़की से हमारी जिंदगी बदल सकते है. कैसे? बस तुझे अपने मामा को पठाना होगा. मामा डारेक इड़पिंग में सामिल होते तो सिधा सक उन पे जाता था. और हम भी फज़ आते थे, सार. हमने मामा को विक्टिंग बनाने का प्लान बना लिया था से. मेरा चचेरा भाई है विक्की. यह भी रोटि के लिए कॉल करवाने का उस से मेरा ही प्लान था. कमाल मामा और अंसारी को इसके बारे में कुच नहीं मानूम था. जब रूमी का बाप फिरौती की रखम लेकर राची रवाना हुआ तब मैंने उनको यह बात बताई सर एक ही किड्नेपिंग और मर्डर करने के बाद हमें समझ में आ गया था कि यह बहुत ज्यादा रिस्की क्राइम हो फोटो पैचानों कॉंटेस्क में जिस तरह हम बखरा बने हमें भी ऐसे ही गवरग धन्दे को डूड़ना था उसके लिए हम जामताड़ा आगे और बैंक एक्जिकुटी बन के लोगों के बैंक क्रेडिट कार्ड और डेविट कार्ड के नंबर और सीवी बी नंबर उगलवा के उनको लूटने लगे सर हम रोज किसी ना किसी को बखरा बना ही लेते हैं सार उसके बाद ये बैंक वालो ने ओटीप का सिस्टम लगा दिया था सार हमारी मुस्किले बढ़ी जगे लेकिन उसको उगलवाने का तोड भी निकाल गया था सार विखें मुझे अपने एवलेट अकाउं में पैसा लाते थे देरे देरे हमने सब को ट्रेंड करना स्टार्ट कर दिया इसके लिए हम उनसे कमिशन भी लेते थे साथ और आज पूरे लाखे को ट्रेंड कर दिया है आज देश के हर कोने में हमारे सिखाई हुए लड़के सब को चुना लागा रहे हैं अब हम तुम लोगों को सब लगा ने सब लगा ने सब लोगों ने सिर्फ रूमी का मडरों केड़ना पी निगी है तुम लोगों की वचा से कई मजलूम लोगों ने खुद कुछ रिखी तुम लोगों ने ऐसे गईब लोगों को पे लुटा जिनके लिए 500 रुप भी बहुत बड़ी रखम थे किस अब यह बताओ अवनी को क्यो मारा साब हमने तो पास उसके साथ फॉड़ पिया था साब लेकी और कमाई यह दो नो का है अरे खड़ाओ जल्दी फटा फट से खड़ाओ अरे अलवर वाली निकिता गानी रुमी का केस भी खुल दिया है जल्दी कर और तुझे मालूम पड़ा पुलिस ने मंडल और रुमी को भी पकड़ लिया है निकिता राठोर और अवनी गर्ग हमारी इस क्राइम की कहानी की ऐसी पीडिता थी जिनकी जाने बच सकती थी अगर टेक्नोलोजी की इस्तमाल में वो थोड़ा सजग और सतर्क रहती टेक्नोलोजी का इस्तमाल गलत नहीं है लेकिन हमें इस बात को ध्यान में रखना होगा कि टेक्नोलोजी की आड में कोई हमारा गलत इस्तमाल ना कर ले याद रखे, रेप, हत्य और किड्नैपिंग के मामलों में विक्टिन का विवेक भले ही काम ना करें लेकिन ओनलाइन फ्रॉड के मामलों में फ्रॉडस्टर्स फ्रॉड को तभी अन्जाम दे सकते हैं जब जाने या अन्जाने में आप उसे ऐसा करने की अनुमती दे और ये वाकई हैरान करने वाली बात है कि पिछले कई सालों में नवीन बंडल और यूसुफ अंसारी जैसे लड़कों ने एक ऐसा नेकसस फैला दिया कि जामताडा अब साइबर क्राइम का केंद्र बन गया लेकिन सिर्फ जामताडा ही नहीं देश के कई नामी शहर ऐसे जामताडा की गड़ बन रहे हैं और ना जाने कैसे कैसे हतकंडे अपना कर ये अपराधी हमें लूटने के लिए तैयार बैठे है हमारी एक छोटी सी लापरवाही हमें ऑनलाइन फ्रॉड का शिकार बना सकती है इसलिए हम सब को हमेशा सतर्क रहना बहुत जरूरी है अब मैं अनूप सोनी आप से विदा लेता हूँ फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ और उस पर हमारे एक्सपर्ट के विशलेशन के साथ तब तक अपना और अपने परिवार का खयाल रखें सतर्क रहें, सुरक्षित रहें और देखते रहें क्राइम पेट्रोल सतर्क जैहन झाल क्राइम श्यूम कि झाल बार झाल